Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम इस वीडियो में देखेंगे Alice in wonderland के क्वेश्चन आंसर्स, वर्ड मीनिंग्स और जो भी एक्सरसाइज है वो सब हम कवर करेंगे। अगर आपने इसकी एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखी तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपना चैनल। न्यू वर्ड्स। फर्स्ट है स्कैम्पर। स्कैम्पर का मतलब होता है दौड़ना या हम कह सकते हैं जल्दी जल्दी चलना। हरीड, हरीड का मतलब होता है जल्दी, जल्दी हुआ। पॉप्ड, पॉप्ड का मतलब होता है अचानक आ जाना, ठीक है। इस chapter में जहाँ पॉप्ड यूज़ हुआ है उसका मतलब है कि चला गया, जैसे कि इसमें यूज़ है पॉप डाउन यानी नीचे चला गया। डिसअपियर्ड, डिसअपियर्ड का मतलब होता है गायब होना। विस्कर्स यानी जो खरगोश के मुंह के पास जो मूछें होती हैं उसको बोलते हैं विस्कर्स, ठीक है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, while listening to the story what did Alice see? जब वो कहानी सुन रही थी तो एलिस ने उस टाइम क्या देखा? तो आंसर हो जाएगा Alice saw a white rabbit while she was listening to the story. तो एलिस ने क्या देखा? एक सफ़ेद खरगोश देखा जब वो कहानी सुन रही थी। सेकंड क्वेश्चन है, what was different about the rabbit that Alice saw? उस रैबिट में क्या डिफरेंट था, यानी वो कैसा खरगोश था, क्या अलग था उसमें जो एलिस ने देखा था? तो आंसर हो जाएगा the rabbit that Alice saw had pink eyes and was wearing a blue coat. He could talk and carried a watch. तो जो रैबिट जो एलिस ने देखा था वो कैसा था? उसकी गुलाबी रंग की आंखें थीं और उसने ब्लू कलर का कोट पहना हुआ था और वो बात कर सकता था और वो अपने साथ एक घड़ी भी रखे हुआ था, ठीक है। अब क्वेश्चन थर्ड है, where did the rabbit go? जो रैबिट है वो कहाँ गया था? आंसर हो जाएगा the rabbit jumped into a big rabbit hole and went down and down. तो रैबिट कहाँ चला गया था? रैबिट एक रैबिट होल में कूद गया था और वो नीचे जाता रहा जाता रहा, ठीक है। अब आंसर फोर, क्वेश्चन फोर है, how did Alice reach Wonderland? जो एलिस है वो वंडरलैंड कैसे पहुंची? आंसर हो जाएगा Alice jumped into the rabbit hole following the rabbit and reach the Wonderland. Alice उस रैबिट होल में कूद गई थी रैबिट को फॉलो करते करते और वो वंडरलैंड पहुंच गई थी, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। अब फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, what strange things did Alice see? तो एलिस ने ऐसी कौन सी अजीब सी चीज़ें वहाँ देखी थी? आंसर हो जाएगा Alice saw beautiful beds of flowers and cool fountains. तो एलिस ने क्या देखा था कि फूलों की बहुत प्यारी प्यारी क्यारियाँ देखी थी और कूल फाउंटेन्स देखे थे, यानी फव्वारे देखे थे। अब क्वेश्चन सिक्स है, describe in your own words the garden that Alice saw. जो गार्डन एलिस ने देखा था वो आपको अपने खुद के वर्ड में बताना है, तो आप खुद से ये आंसर लिख सकते हैं, बाकी यहाँ मैंने भी बता रखा है।
आंसर सिक्स ऐसे हो जाएगा, आप ऐसे लिख सकते हैं the garden Alice saw was so beautiful, it was full of flowers and had cool fountains. जो गार्डन एलिस ने देखा था वो बहुत सुंदर था, वो पूरे फूलों से भरा हुआ था और उसमें कूल फाउंटेन्स भी थे। ठीक है, क्वेश्चन एट। अब देखिए क्वेश्चन सिक्स के बाद क्वेश्चन एट आ रहा है। सेवन वाला क्या है? सेवन वाला आप बुक में देखिए, उसमें कुछ नहीं है, उसमें है ड्रॉ द गार्डन। जो भी गार्डन हमने देखा है उसको हमें ड्रॉ करना है, इसलिए वो क्वेश्चन मैंने स्किप किया है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन एट हो जाएगा टिक द करेक्ट आंसर। तो अब हमको क्या करना है, करेक्ट आंसर पे टिक करना है। इसमें ऑप्शन दिया होगा, उसमें हमें जो भी करेक्ट आंसर लगेगा उस पर टिक कर देना है। फर्स्ट है the rabbit had white eyes, big eyes, pink eyes. तीन ऑप्शन दिए हैं, वाइट आइज, बिग आइज और पिंक आइज। तो रैबिट की कैसी आंखें थी? पिंक आइज। तो इसका आंसर हो जाएगा पिंक आइज। ठीक है, सेकंड है who was burning with curiosity. तो क्यूरियोसिटी से कौन बर्निंग हो रहा था, यानी कौन उत्सुकता से बेचैन हो रहा था। ऑप्शन है एलिस, द रैबिट और द चिल्ड्रन. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Alice. Alice was burning with curiosity. ठीक है, है who fell down and down and down. Option है एलिस, माउस और द रैबिट. तो कौन नीचे गिरा जा रहा था, गिरे जा रहा था उस रैबिट हॉल में? तो इसका आंसर हो जाएगा द रैबिट. ठीक है, क्वेश्चन फोर है who said oh my ears and whiskers how late it is getting. ये किसने कहा था कि अरे मेरे कान, अरे मेरी मूछें, मैं ब-, मुझे बहुत देर हो रही है। तो इसके ऑप्शन है the rabbit, Alice, Alice sister. तो किसने बोला था ये चीज़? ये रैबिट ने बोला था। तो आंसर हो जाएगा द रैबिट. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the garden Alice saw was. तीन ऑप्शन है, जो एलिस ने जो गार्डन देखा था वो कैसा था? तो ऑप्शन है बिग, लवली और स्मॉल। तो कैसा था वो? बहुत लवली था। तो आंसर हो जाएगा बी, लवली। ठीक है, लेट्स टॉक. अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट दिया है describe some of the sounds you hear at night. अब आपको यहाँ ऐसी आवाज़ें बतानी हैं जो आपको रात में सुनाई देती हैं। आपको जो भी आवाज़ सुनाई देती है आप वो यहाँ लिख सकते हैं। जैसे कि आंसर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देती हूँ। I hear the sounds of insects, dog and watchman's whistle. जैसे कि मुझे कीड़ों की आवाज़ आती है, कुत्तों की आवाज़ आती है और जो हमारा वॉचमैन सीटी बजाता है उसकी भी आवाज़ आती है। आपको इसके अलावा अगर कोई भी आवाज़ सुनाई देती है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं।
ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, imagine you are Alice and your partner is a rabbit, what would you do. अब आपको इमेजिन करना है, सोचो कि आप एलिस हो, ठीक है, और आपका पार्टनर है वो खरगोश, तो आप क्या करते, जो एलिस ने किया वो करते या इसके अलावा जो भी करते, आपको वो आंसर यहाँ लिखना है। If I were Alice and my partner were a rabbit, I would do exactly what Alice do. I would follow my partner to the wonderland. अगर मैं एलिस होती और मेरा पार्टनर वो रैबिट होता तो मैं सेम वही करती जो एलिस ने किया, मैं अपने पार्टनर को फॉलो करती और वंडरलैंड पहुंच जाती। ठीक है, आपके अलावा आपके इससे डिफरेंट भी आंसर हो सकता है आपका, अगर आपको ये सही नहीं लगा तो आप दूसरा आंसर भी लिख सकते हो। ठीक है, question third, what do you think Alice saw in the garden. आपको क्या लगता है कि एलिस ने गार्डन में क्या देखा? तो आंसर हो जाएगा Alice saw a beautiful garden full of flowers and cool fountains. Alice ने देखा कि वो जो ब्यूटीफुल सा गार्डन था उसमें बस फूल ही फूल हैं, हर जगह फूल थे और उसमें कूल फाउंटेन्स भी हैं। ठीक है, क्वेश्चन फोर है, how would Alice have got into the garden. Alice उस गार्डन तक कैसे पहुंच सकती थी, उस गार्डन में कैसे जा सकती थी? तो आंसर हो जाएगा if Alice could become smaller she would have got into the garden. अगर एलिस बहुत छोटी हो जाती तो वो उस गार्डन में जा सकती थी। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट है find one word from the story that means. अब आपको यहाँ क्या करना है, वन वर्ड बताना है जो कि स्टोरी में यूज़ हुआ है। ए दिया है टू वॉक फास्ट, यानी जल्दी जल्दी चलो, तो इसका क्या स्टोरी में क्या वर्ड यूज़ हुआ है जो एच से स्टार्ट होता है, वो है हरी। ठीक है, वहीं बी दिया है टू थिंक, यानी सोचना, तो स्टोरी में डब्ल्यू से वर्ड स्टार्ट होता है सोचना, वो है वंडर। ठीक है, सी है हैप्पी, यानी खुश होना, तो जो कि डी से स्टार्ट होता है वो वर्ड स्टोरी में यूज़ किया है, वो क्या वर्ड है, डिलाइट। ओके, अब डी है टू बी सीन नोवेयर, कहीं नहीं दिखना यानी गायब हो जाना, तो वो कौन सा वर्ड यूज़ किया है गायब होने पे, डिसअपियर। ओके, अब ई है एट वंस यानी तुरंत, तो तुरंत के लिए कौन सा वर्ड यूज़ किया है, क्विकली। और एफ है मूव फास्ट यानी जल्दी जल्दी चलो, तो उसका क्या यूज़ किया है, स्कैम्पर, जल्दी जल्दी चलना। ठीक है, वहीं जी है टू बी इंक्विजिटिव यानी जिज्ञासु, उत्सुकता से क्या क्या यूज़ किया है, क्यूरियस। ठीक है, स्टोरी में क्या यूज़ किया है, क्यूरियस। नेक्स्ट देखते हैं, give another word for given below with similar meanings and make sentences. Make sentences with each of the opposites of these describing words and make sentences with them. अब आपको क्या करना है कि यहाँ कुछ वर्ड दिए हैं जैसे कि lovely, talking, listening, see and centre. अब आपको इसके सिमिलर वर्ड्स बताने हैं और इसके अपोजिट भी बताने हैं। उसके बाद क्या करना है, इनके सेंटेंस बनाने हैं। ठीक है, जैसे कि लवली का सिमिलर वर्ड हो जाएगा प्रिटी और अपोजिट वर्ड हो जाएगा अगली। ओके, फिर टॉकिंग का सिमिलर वर्ड हो जाएगा स्पीकिंग और अपोजिट हो जाएगा साइलेंस। लिसनिंग का सिमिलर वर्ड हो जाएगा हियरिंग और अपोजिट हो जाएगा स्पीकिंग। वहीं सी का जो सिमिलर वर्ड हो जाएगा लुक और अपोजिट हो जाएगा इग्नोर। सेंटर का हो जाएगा सिमिलर वर्ड मिडिल और अपोजिट हो जाएगा साइड या आउटसाइड भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब इनके सेंटेंस देख लो। फर्स्ट सेंटेंस हो जाएगा यू आर सो प्रिटी, जो प्रिटी वाला वर्ड है उसमें ये प्रिटी आ रहा है, यू आर सो प्रिटी। वहीं जो अगली के लिए सेंटेंस बनाया है वो क्या है, there was nothing ugly between them, okay. वहीं सेकंड जो है सेंटेंस है I am speaking to her, तो यहाँ स्पीकिंग का जो वर्ड है हमने लिया था वो यूज़ हो जाएगा I am speaking to her, ये सेंटेंस हो जाएगा। और फिर हमने साइलेंस अपोजिट के लिए यूज़ किया है तो क्या हो जाएगा, प्लीज़ कीप साइलेंस। थर्ड हो जाएगा आई एम हियरिंग यू, ये वर्ड हियरिंग आ जाएगा इसमें, आई एम हियरिंग यू। और ही वॉज नॉट स्पीकिंग, और इसमें आ जाएगा स्पीकिंग वर्ड, ठीक है, ये अपोजिट में जो यूज़ किया है हमने। He is looking at me, तो इसमें कौन सा वर्ड आ जाएगा, लुकिंग। जस्ट इग्नोर हिम, इसमें आ जाएगा इग्नोर वर्ड, ये भी सेंटेंस हो जाएगा। और फिफ्थ है he was standing in the middle of the room, तो इसमें कौन सा वर्ड यूज आ गया, middle. Two children are walking side by side, तो इसमें आ जाएगा साइड वाला यूज। मैंने ये सेंटेंस बन, बना के बताया है आपको, बाकी आप इसके अलावा भी जो भी आपको सेंटेंस ईजी लगे आप वो लिख सकते हो, यहाँ ज़रूरी नहीं है आपको यही लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, imagine you are going on a journey to the centre of the earth, what do you think you will see, what would you feel. अब आपको सोचना है कि आप एक जर्नी पे गए हो, ठीक है, घूमने गए हो, कहाँ गए हो, अर्थ के बीचों बीच, सेंटर ऑफ द अर्थ, बीचों बीच गए हो, तो आप वहाँ क्या देखना चाहोगे और आप क्या महसूस करोगे, आपको वो लिखना है। आप अपने ओन वर्ड्स लिख सकते हैं इसमें, ज़रूरी नहीं है आपको यही सेम लिखना है। आंसर हो जाएगा when I will be on the journey to the centre of the earth I would see solid rocks, तो मैं वहाँ क्या देखूँगा, सॉलिड रॉक्स देखूँगा। I would also see layer of ground water, और ग्राउंड जो धरती के नीचे का पानी होता है ना वो देखेंगे। लॉन्ग केव्स देखेंगे, ठीक है, गुफाएं जो होती है ना वो देखेंगे। It would be great fun for me, और ये मेरे लिए बहुत मज़ेदार चीज़ होगी, ठीक है। तो ऐसे लिख सकते हो या इनके अलावा भी आप कुछ भी लिख सकते हो जो आपके दिमाग में आ रहा हो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, Alice follows the strange rabbit because she wants to know a number of things. Rearrange the word to make the question that Alice has in her mind and put a question mark. Alice ने उस अलग से दिखने वाले खरगोश का पीछा क्यों किया था? क्योंकि वो बहुत सी चीज़ें जानना चाहती थी और वो क्या क्वेश्चन थे जो उसके दिमाग में आ रहे थे, माइंड में आ रहे थे कि ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है। तो वही क्वेश्चन हमको यहाँ लिखने हैं जो कि यहाँ रीअरेंज करने हैं, क्योंकि वो अरेंज नहीं है, आगे पीछे उसके वर्ड्स दिए रखे हैं और हमको रीअरेंज करके उसको क्वेश्चन बनाना है। जैसे कि फर्स्ट है, Talk rabbit a how can, मतलब ए इसमें बताया गया है कि talk rabbit a how can, इसको हमें रीअरेंज करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा how can a rabbit talk और क्वेश्चन मार्क। ठीक है कि रैबिट जो है वो कैसे बात कर सकता है। वहीं बी है गोइंग ही इज़ वेयर, आगे पीछे इसके वर्ड्स दिए हैं तो अभी हमें बिल्कुल सही से लिखना है, रीअरेंज करना है। वेयर इज़ ही गोइंग, वो कहाँ जा रहा है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन मार्क हो जाएगा। Read he can time the, अब सी हो जाएगा read he can time the, अब इसको सही लिखना है हमें। Can he read the time, क्या वो समय पढ़ सकता है, ये क्वेश्चन हो जाएगा। डी हो जाएगा hurry is in a why he, ठीक है, तो why is he in a hurry, वो इतनी जल्दी में क्यों है, तो ये क्वेश्चन जो है एलिस के दिमाग में आ रहे थे। ठीक है, तो ये chapter हमारा यहीं ख़त्म होता है। I hope आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.